नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel iTi360Degrees में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो लाइव टेस्ट एप्टीट्यूड और रीजनिंग का कराया था हमने, उसके क्वेश्चंस के बारे में। और इसका एक पिछला वीडियो बन चुका है ऑलरेडी, जिसमें मैं, हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर टेन तक के सोल्यूशन को देखा है, अच्छे से समझा है। तो यदि आपने वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आई बटन पे अवेलेबल है और साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल है। आप उन वीडियो को देख लीजिए क्योंकि वो बहुत ही हेल्पफुल है और आपका कॉन्सेप्ट उससे बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा एप्टीट्यूड और रीजनिंग से संबंधित। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं और सबसे पहले डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ को। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, एक स्कूल बस एक गांव से स्कूल तक की दूरी बारह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करती है तथा आठ मिनट देरी से पहुंचती है। अगले दिन यह बस बीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तय करती है तथा समय से दस मिनट पहले स्कूल पहुंच जाती है। गांव तथा स्कूल के बीच की दूरी कितनी है? मतलब क्वेश्चन में क्या है कि एक स्कूल बस है जो यदि बारह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अगर ट्रैवल करती है, ये अगर इसकी गति होती है, तो वो आठ मिनट देरी से स्कूल पहुंचती है, उसे आठ मिनट ज़्यादा समय लग रहा है। और अगले दिन नेक्स्ट डे क्या करती है, अगर वो अपनी स्पीड बढ़ा करके बीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अगर ट्रैवल करती है तो वो दस मिनट पहले ही स्कूल पहुंच जाती है, मतलब उसे दस मिनट कम लग रहे हैं। तो गांव और स्कूल के बीच की दूरी कितनी है, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम मान लेते हैं कि स्कूल पर सही समय पर पहुंचने में लगा समय टी घंटा है, मतलब टी घंटे में जो बस है वो स्कूल पे सही समय पे पहुंच जा रही है। और हम दूसरी चीज़ क्या मानते हैं कि स्कूल और गांव के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है, एक्स किलोमीटर है, क्योंकि हमसे ये क्वेश्चन में पूछा हुआ है और हमें सही समय भी नहीं पता है, तो ये दोनों चीज़ें हमने एज्यूम कर ली, हमने मान ली। अब हमने हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यदि बस बारह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है तो वह आठ मिनट देरी से पहुंचती है, मतलब जो सही समय है उससे आठ मिनट उसे ज़्यादा लगता है। तो क्योंकि ये हमने घंटे में माना है सही समय, इसलिए आठ मिनट को भी हम साठ से डिवाइड कर लेंगे और इसे घंटे में कन्वर्ट कर लेंगे। इसी तरह सेकंड कंडीशन क्या दी हुई है क्वेश्चन में, यदि बीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से बस ट्रैवल करती है तो क्या है, समय से दस मिनट पहले ही पहुंच जाती है। तो यहाँ पे भी दस मिनट पहले पहुंच जा रही है, मतलब सही समय से दस मिनट पहले पहुंच जा रही है, तो इसमें हम माइनस करेंगे और इसे भी हम घंटे में कन्वर्ट कर लेते हैं। ये दो हमारे कंडीशन अब समझ लिया हमने। अब हमें क्या पता है, दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय।
दूरी हमने कितनी मानी हुई है, x मानी हुई है। चाल कितनी है, 12 किलोमीटर प्रति घंटा है, और समय कितना है, t plus eight upon sixty. ये हमारा बन गया equation number one. Second condition क्या है, दूरी बराबर है x बराबर कितना हो जाएगा, चाल और गुणे समय t minus ten upon sixty. ये हो जाएगा हमारा इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन वन और इक्वेशन टू के जो लेफ्ट हैंड साइड है दोनों ही इक्वल हैं, दोनों ही इक्वेशन के लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है, तो राइट हैंड साइड को हम इक्वेट कर सकते हैं। राइट हैंड साइड को हम लिख लें twelve t plus eight upon sixty twenty t minus ten upon sixty. अब इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, twelve t plus eight upon बारह पच्चीस साठ होता है, तो ये एट अपॉन फाइव हो जाएगा और ये हो जाएगा twenty t minus ten upon ये हो जाएगा थ्री, ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी होता है। अब क्या है, ये टी वाला है जिसको हम एक साइड ले आते हैं और जो कांस्टेंट उसको हम दूसरे साइड ले जाते हैं। तो twenty t minus twelve t, twelve t को हम इधर ले आएंगे तो ये माइनस हो जाएगा, और ऐसे ही हम क्या करेंगे, eight is equals to eight plus ten upon three. इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ये कितना हो जाएगा, बारह, बीस में से बारह गया, आठ बचा, एट टी, और ये इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा। तो ये कितने बार जाएगा, थ्री टाइम्स जाएगा, और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, और ये जाएगा फाइव टाइम्स, और फाइव टेन जा फिफ्टी, तो ये कितना हो जाएगा, सेवेंटी फोर अपॉन फिफ्टीन। तो t is equals to कितना हो जाएगा, seventy four upon fifteen into eight. तो थोड़ा सिंपल सिंप्लीफाई कर ले तो ये थर्टी सेवन हो जाएगा और ये फोर हो जाएगा। तो कितना आ गया इसका value, thirty seven upon sixty घंटे। ये क्या है हमारा सही समय आ गया। अब क्या है, हमें टी की वैल्यू पता चल गई। अब टी की वैल्यू हम किसी भी इक्वेशन में पुट कर देंगे, इक्वेशन वन या इक्वेशन टू किसी में भी हम सब्स्टिट्यूट कर देंगे टी की वैल्यू। तो चलिए हम सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं इसे। X is equals to क्या होगा, ट्वेंटी, सेकेंड वाले इक्वेशन में हम सब्स्टिट्यूट करें इसकी वैल्यू, और टी की वैल्यू कितनी है, thirty seven upon sixty minus क्या है, टेन अपॉन सिक्सटी। इसे सिंप्लीफाई करिए, सिक्सटी ट्वेंटी और ये सिक्सटी इसका एलसीएम हो जाएगा, थर्टी सेवन माइनस टेन, तो ये हो जाएगा आपका twenty into thirty seven minus ten, twenty seven upon sixty.
ये थ्री टाइम्स जाएगा और ये जाएगा नाइन टाइम्स, यानी x is equals to कितना आ जाएगा, नाइन किलोमीटर। मतलब जो गांव और स्कूल के बीच का डिस्टेंस होगा कितना है, नाइन किलोमीटर। इसलिए इसका आंसर क्या होगा, option C nine kilometre. Question number twelfth है, कार ए ने 448 किलोमीटर की दूरी आठ घंटे में तय की तथा कार बी ने नौ घंटे में कार ए से 110 किलोमीटर अधिक दूरी तय की। कार ए तथा कार बी के गति का अनुपात क्रमशः है। मतलब कार ए और कार बी के जो स्पीड होगी उसका हमें रेशियो कैलकुलेट करना है। तो देखिए इस तरह से हम बना लिया है एक समझने के लिए आसानी से। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि कार ए ने आठ घंटे में 448 किलोमीटर की दूरी तय की। कार ए ने आठ घंटे में 448 किलोमीटर की दूरी तय की और कार बी ने नौ घंटे में कार ए से 110 किलोमीटर अधिक दूरी तय की। तो कार बी ने नौ घंटे में कार ए से, कार ए ने कितनी कितनी दूरी तय की है, 448 दूरी तय की है। तो 448 प्लस 110, ठीक है, कार ए ने 448 दूरी तय की है और कार बी ने 9 घंटे में कार ए से 110 किलोमीटर अधिक दूरी तय की है। तो इसमें हम ये 110 ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा बच्चों एट डबल फाइव एट आ जाएगा। मतलब कार बी ने पाँच सौ अंठावन किलोमीटर की दूरी नौ घंटे में तय की है। अब हमसे क्या कर रहा है, कार ए और कार बी के, कार ए तथा कार बी की गति का अनुपात पूछ रहा है। तो स्पीड हम क्या जानते हैं, स्पीड is equals to क्या होता है, स्पीड या गति बराबर होता है दूरी बटा समय। तो कार ए की स्पीड कितनी हो जाएगी, कार ए द्वारा तय की गई दूरी बटा समय। तो इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आपका आ जाएगा फिफ्टी, फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी सिक्स आ जाएगा ये किलोमीटर प्रति आवर। और कार बी की जब स्पीड कैलकुलेट करेंगे तो कार बी द्वारा तय की गई दूरी बटा समय, जब आप इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्सटी टू किलोमीटर पर आवर। अब हमें क्या करना है, कार क्वेश्चन में क्या पूछा है, कार ए और कार बी की स्पीड का गति का अनुपात ज्ञात करना है। तो 56 अपॉन सिक्सटी टू, इसे सिंप्लीफाई कीजिए तो ये आ जाएगा Twenty eight upon thirty one. Further ये सिंप्लीफाई नहीं हो सकता। अब इसका कोई कॉमन फैक्टर नहीं है ट्वेंटी एट और थर्टी वन का, तो जो दोनों दोनों का रेशियो आ गया वो क्या आ गया, twenty eight ratio thirty one. चलिए अब ऑप्शन में चेक करते हैं। तो ऑप्शन में कहीं भी twenty eight is to thirty one नहीं दिया हुआ है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ई, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, यदि किसी सवारी गाड़ी की चाल अपनी सामान्य चाल से 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी जाए तो वह 360 किलोमीटर की दूरी तय करने में तीन घंटे कम समय लेगी। गाड़ी की सामान्य गति कितनी है? मतलब अगर कोई सामान अगर कोई सवारी गाड़ी है और उसकी चाल अगर 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी जा रही है तो 360 किलोमीटर की दूरी तय करने में उसे तीन घंटे कम समय ले रहे हैं। तो हमें गाड़ी की सामान्य गति बताना है। तो हमने मान लिया इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कि गाड़ी की जो सामान्य गति है वो x kilometre प्रति घंटा है और जो 360 किलोमीटर की दूरी x kilometre प्रति घंटा की गति से तय करने में उसे t समय लग रहा है। देखो बच्चों, हम जानते हैं कि दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय। तो दूरी कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, 360 किलोमीटर। चाल जो उसकी सामान्य गति है वो कितनी है, x kilometre प्रति घंटा, और सामान्य गति से समय कितना लग रहा है, टी घंटे। ये हमारा बन गया इक्वेशन नंबर वन। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि 360 किलोमीटर की दूरी तय करने में यदि गाड़ी की स्पीड 10 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दी जाए तो उसे तीन घंटे कम लग रहे हैं। तो हमने क्या किया, स्पीड में 10 को जोड़ दिया क्योंकि उसकी 10 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड बढ़ाई जा रही है, और ऐसा करने पे तीन घंटे समय कम लग रहे हैं, इसलिए समय में से तीन घंटे हमने माइनस कर दिया। ये हमारा इक्वेशन नंबर टू बन गया। क्वेश्चन में हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे सामान्य गति पूछ रहा है, और सामान्य गति को हमने क्या एज्यूम कर रखा है, एक्स एज्यूम कर रखा है। तो हम सेकंड वाला जो इक्वेशन है इसको हम x के रूप में एक्सप्रेस कर लेंगे। ऐसा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें से t को हटाना पड़ेगा। ठीक है, तो फर्स्ट वाले इक्वेशन की मदद से हम ऐसा कर लेते हैं। तो t की वैल्यू हम निकाल लेते हैं 360 बटे x निकाल लेते हैं। तो सेकंड वाले इक्वेशन में जहां जहां t है वहां वहां हम 360 बटे x सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो पहले सेकंड इक्वेशन को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। 360 बराबर x t minus three x plus ten t minus thirty. अब टी की जगह पे तीन सौ साठ बटे एक्स सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, तो x इंटू तीन सौ साठ बटे x minus three x plus ten into तीन सौ साठ बटे x minus thirty.
इस एक्स से इस एक्स कैंसिल हो जाएगा, ये वाला एक्स, और अब इसे हम क्या करेंगे, सबको एक साइड ले आते हैं, 360 को भी इधर ले आते हैं, मतलब राइट हैंड साइड ले आते हैं। तो ये क्या हो जाएगा इक्वेशन, माइनस थ्री एक्स, ये हो जाएगा plus thirty six hundred upon x minus thirty plus three sixty minus three sixty is equals to zero. ये दोनों ज़ीरो हो जाएगा, तो ये इक्वेशन बन जाएगा क्या, minus three x plus thirty six hundred upon x minus thirty is equals to zero. अब क्या कर लेंगे बच्चों, हम एक्स इसका एलसीएम ले लेते हैं, तो ये हो जाएगा minus three x square plus thirty six hundred minus thirty x is equals to zero. अब दो काम, जब यहाँ ये x चला जाएगा राइट हैंड साइड और जीरो से मल्टीप्लाई हो गई जीरो हो जाएगा, और इसमें से हम माइनस कॉमन ले लेंगे, तो ये फाइनल इक्वेशन क्या बन के आ जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर, फिर हम लिख लेंगे यहाँ पे प्लस थर्टी एक्स लिख लेंगे, पहले एक्स स्क्वायर लिखेंगे, फिर एक्स वाला भाग लिखेंगे, फिर अब कांस्टेंट लिखेंगे, thirty six hundred is equals to zero. अब इस पूरे इक्वेशन में से थ्री कॉमन निकल सकता है, तो हम थ्री कॉमन ले लेते हैं, तो इक्वेशन क्या बन जाएगा, x square plus ten x minus twelve hundred is equals to zero. तो ये बन गया हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन और इस इक्वेशन को हमें सॉल्व करना है। तो देखिए अब इसमें जो x वाला भाग है और कांस्टेंट वाला भाग है, इसको हम देखेंगे। हमें दो ऐसे नंबर चाहिए जिनको ऐड करने पे प्लस टेन आ जाए, ठीक, और मल्टीप्लाई करने पे माइनस ट्वेल्व हंड्रेड आ जाए। तो हम लिख सकते हैं कि फोर्टी और माइनस थर्टी वो दो नंबर हो गए। अगर फोर्टी में माइनस थर्टी ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, प्लस टेन आ जाएगा, और फोर्टी और माइनस थर्टी का मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस ट्वेल्व हंड्रेड आ जाएगा। तो अब हम इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जैसे सॉल्व करते हैं वैसे सॉल्व कर लेते हैं। X square plus forty x minus thirty x minus twelve hundred is equals to zero. इन दोनों में से x कॉमन लेते हैं तो ये हो जाएगा x प्लस फोर्टी, इन दोनों में से माइनस थर्टी कॉमन लेते हैं तो हो जाएगा x plus forty is equals to zero. अब x प्लस फोर्टी कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा x minus thirty is equals to zero. तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x बराबर हो जाएगा माइनस फोर्टी और x बराबर हो जाएगा थर्टी किलोमीटर पर आवर और किलोमीटर पर आवर। तो बच्चों ये, ये वाली जो फर्स्ट वाली क्वांटिटी आ रही है ये निगेटिव में आ रही है, तो स्पीड के निगेटिव होने का कोई सेंस नहीं निकलता है, इसलिए जो इसका सही आंसर आएगा वो क्या आ जाएगा, thirty kilometre per hour. X की वैल्यू प्लस साइन के साथ क्या आ रही है, थर्टी किलोमीटर पर आवर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, तीस किलोमीटर प्रति घंटा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, यदि प्लस का अर्थ गुणा, गुणा का अर्थ माइनस, भाग का अर्थ प्लस और माइनस का अर्थ भाग हो तो एक सौ पचहत्तर माइनस पच्चीस भागे पाँच प्लस बीस गुणे तीन प्लस दस की वैल्यू क्या होगी। तो बच्चों ये क्वेश्चन बहुत ही आसान होते हैं, बस इसमें क्या है, जो मैथमेटिकल ऑपरेशंस क्वेश्चंस में दिए हुए हैं उसको आपको इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग बदलना होता है। तो देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि प्लस का क्या मतलब है, गुणा है, गुणे का क्या मतलब है, माइनस है, भाग का क्या मतलब है, प्लस है, और माइनस का क्या मतलब है, भाग है। तो जो ये एक्सप्रेशन है इसमें हम जो हमें क्वेश्चन में सॉल्व करने के लिए दिया है उसमें हम वैल्यूज को पुट कर देते हैं जो स्टेटमेंट में दिया है उसके अकॉर्डिंग। तो क्वेश्चन में माइनस का क्या मतलब दिया हुआ है, भाग दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे भाग कर लेंगे। भाग का क्या मतलब दिया हुआ है, प्लस दिया हुआ है, तो यहाँ पे हम प्लस लिख लेंगे। प्लस का क्या मतलब दिया हुआ है, गुणा दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे गुणा लिख लेंगे। गुणा का क्या मतलब दिया हुआ है, माइनस दिया हुआ है, तो यहाँ हम माइनस लिख देंगे। और प्लस का क्या मतलब दिया हुआ है, गुणा दिया हुआ है, तो यहाँ पे गुणा लिख लेंगे। तो ये हमारा न्यू एक्सप्रेशन बनके आ गया। अब हम इसमें क्या लगाएंगे, बॉडमास रूल। बॉडमास रूल के बारे में मैंने अपने आप आपको अपने पिछले वीडियो में बताया है। यदि आपने नहीं देखा है पिछले वीडियो तो आप आई बटन पे जाके इसका लिंक अवेलेबल है, देख सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं बॉडमास रूल के बारे में। तो बच्चों बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग क्या है, पहले हमको भाग को सॉल्व करना है, फिर हमको गुणा को सॉल्व करना है, फिर हमें प्लस को सॉल्व करना है और फिर हमें माइनस को सॉल्व करना है। तो जब हम 175 में 25 का भाग देंगे तो कितना आएगा, 7 आ जाएगा। फिर हमें क्या करना है, इनटू वाले को सॉल्व करना है प्लस, तो ये क्या हो जाएगा 100 माइनस, फिर इनटू वाले को सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा ये 30। अब हमें क्या करना है, प्लस वाले को सॉल्व करना है, फिर हमें माइनस को सॉल्व करना है, तो हम इसे क्या लिख लेंगे, 107 माइनस 30, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 77 आएगी। इसलिए इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी 77। बच्चों जब भी क्वेश्चन में मैथमेटिकल ऑपरेशंस दिए हो तो आपको बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग उसे सॉल्व करना है, वरना आपका जो सोल्यूशन होगा वो गलत हो जाएगा और आपका आंसर गलत आएगा। क्वेश्चन नंबर 15 है, यदि P बराबर परसेंटेज, A बराबर माइनस, B बराबर प्लस, C बराबर गुणा, D बराबर प्लस हो तो 100 का five P B five three A four bracket close five nine बराबर क्या होगा। मतलब ये स्टेटमेंट आपको देना है, हर एक सिंबल का कुछ मतलब दिया हुआ है क्वेश्चन में और उसके अकॉर्डिंग आपको एक्सप्रेशन को सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन में क्या दिया है बच्चों, P बराबर क्या है परसेंटेज, A बराबर है माइनस, B बराबर है प्लस, C बराबर है गुणा और D बराबर है डिवाइड। तो हम इसमें क्वेश्चंस में जो दिया हुआ है स्टेटमेंट क्वेश्चन में उसके अकॉर्डिंग लिख देते हैं इस एक्सप्रेशन में। तो 100 का फाइव, पी बराबर कितना है? परसेंटेज, बी बराबर कितना है? प्लस, फिर है फाइव थ्री, ए बराबर क्या है? माइनस फोर, डी बराबर क्या है? डिवाइड और नाइन। तो ये हमारा बन के आ गया मैथमेटिकल इक्वेशन। अब हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे? बॉडमास रूल से। सबसे पहले हम किसको सॉल्व करते हैं? ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम ब्रैकेट के अंदर देखेंगे, उसके बाद हम किसको ऑफ को या का को सॉल्व करते हैं। मतलब ब्रैकेट के अंदर सबसे पहले हम का के पोर्शन को सॉल्व करेंगे, उसके बाद डिवाइड, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम ब्रैकेट में देखेंगे और ब्रैकेट में जो का का पोर्शन है, ऑफ का पोर्शन है, क्योंकि ये सेकंड नंबर पे है बॉडमास रूल में, इसलिए हम इसे सॉल्व करेंगे। तो सौ का पांच प्रतिशत हो गया पांच, ये वाला इक्वेशन सॉल्व हो गया, plus fifty three minus four divide by nine, ये हमारा इक्वेशन आ गया सिंप्लीफाई होकर के। अब देखो बच्चों क्या करना है बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग, पहले हम एडिशन करते हैं फिर हम सब्ट्रैक्शन करते हैं, पहले हम जोड़ते हैं फिर घटाते हैं। तो पहले हम इसे जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी एट हो जाएगा, minus four divide by nine हो जाएगा। तो अब माइनस करेंगे और ब्रैकेट क्योंकि सॉल्व हो जाएगा, फिफ्टी फोर डिवाइड बाई नाइन हो जाएगा। सबसे पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, इसलिए हमने पहले डिवाइड नहीं किया है, पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं बॉडमास रूल के अकॉर्डिंग। फिर इस, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, फिफ्टी फोर डिवाइड बाई नाइन की वैल्यू हो जाएगी सिक्स। इसलिए जो, जो एक्सप्रेशन दिया क्वेश्चन में सिंप्लीफाई होगा किसके बराबर आ गया, सिक्स के बराबर आ गया, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी सिक्स।